CGST के अधीक्षक शरद त्रिपाठी को राष्ट्रपति पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा। उन्होंने उनतीस साल की नौकरी में 1400 करोड़ से ज्यादा की टैक्स वसूली की है। शरद त्रिपाठी ये सम्मान पाने वाले मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ के इकलौते अधिकारी हैं। राष्ट्रपति पुरस्कार के लिए चयन होने पर शरद त्रिपाठी ने कहा कि इसमें सबसे बड़ा सहयोग उनके परिवार का रहा। इतनी बड़ी टैक्स रिकवरी को लेकर उन्होंने कहा कि हमेशा उच्च अधिकारियों का सहयोग और विश्वास रहा। हर कदम पर उन्होंने मुझे मौका दिया। इस मौके पर CGST अधीक्षक शरद त्रिपाठी से बात की हमारे संवाददाता आमिर खान ने।
उनतीस साल की नौकरी में करीब 1400 करोड़ से ज्यादा की टैक्स वसूली करने वाले CGST के अधीक्षक शरद त्रिपाठी जी को राष्ट्रपति पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा। हमारे साथ में बात करने के लिए शरद त्रिपाठी जी हैं। सर, सबसे पहले तो आपको IND24 की ओर से बहुत बहुत बधाइयाँ।
धन्यवाद धन्यवाद।
पहले ऐसे अधिकारी हैं सर आप मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ के जिन्हें राष्ट्रपति पदक से ये सम्मानित किया जाएगा। सर
थैंक यू बहुत अच्छा लग रहा है मुझे आज, खासकर गणतंत्र दिवस भी है आज। तो आज इस अवसर पर मुझे ऐसा लग रहा है कि विभाग ने मुझे सम्मानित करके मैंने जो ज़िंदगी भर काम किया उसकी पहचान दिलाई है।
सर, उनतीस साल की नौकरी और चौदह सौ करोड़ से ज्यादा की टैक्स वसूली करके सरकार को आपने दिया, सर कैसे अचीव कर पाए सर ये इतना बड़ा टारगेट?
देखिए, इसमें सबसे बड़ा सहयोग तो मेरे परिवार का रहा है, खासकर क्योंकि मैंने जो भी अपने अतिरिक्त वक्त में काम किया वो सारा काम का मैंने अपने परिवार के समय को काट कर उसको विभाग को दिया और उसके लिए मेहनत की और मेरे उच्चाधिकारियों का बहुत ज़बरदस्त सहयोग और विश्वास रहा। मुझे हर कदम पर हर जगह मुझे उन्होंने मौका दिया मौका दिया, इसीलिए मैं ये कर पाया, क्योंकि मौका नहीं मिलता तो मैं करता कैसे। और जब जब मौका मिला तो मैंने पूरी कोशिश की कि जो भी मुझ पर विश्वास किया गया है सरकार द्वारा उसको मैं निभाऊं और पूरी क्षमता से निभाऊं, और जो भी मैं कर पाया वो मेरा शायद सर्वश्रेष्ठ नहीं तो श्रेष्ठ तो जरूर था।
सर, जो विश्वास आप पर जताया उसको आपने पूरा करके दिखाया, लेकिन सर जितनी बड़ी आपने रिकवरी की है इसमें सबसे बड़ी उपलब्धि क्या रही कि कौन सी ऐसी बड़ी कार्रवाई थी जिसको आपने अंजाम दिया था?
देखिए, मैं एक्चुअली एक मैं एक, अपने पूरे उनतीस साल के कैरियर में लगभग बीस साल मैंने एंटी इवेजन में काम किया। एंटी इवेजन मीन्स जो हमारा डिपार्टमेंट का एक हिस्सा है जो टैक्स चोरी को रोकने के लिए बना हुआ है, उसकी जो शाखाएं हैं उनमें मैंने काम किया और उसमें मैंने अभी लास्ट छः साल में जीएसटी इंटेलिजेंस में काम कर रहा था। उस दौर में मेरे सबसे ज़्यादा रिकवरी हुई है और उसमें करीब मुझे लगता है कि बारह तेरह सौ करोड़ तो उसी दौर की मैंने रिकवरी की मेरे डिटेक्ट किए हुए केसेज में, जिसमें मेरे इन्फॉर्मर्स को भी काफ़ी लंबा रिवार्ड मिला। और मैं चाहता भी हूँ कि मेरे विभाग के भी मेरे जो जूनियर अधिकारी हैं वो इसी तरह से कुछ और बेहतर से बेहतर कार्य कर सकें, यदि खास से इस स्टोरी से उन्हें कुछ भी अच्छा लगता है तो।
सर, सबसे महत्वपूर्ण विभाग कहा जाता है CGST का, और ये वो विभाग है जो खासकर आपकी कार्रवाई होती है वो खासकर बड़े लोगों पर कार्रवाई होती है। तो ऐसी कार्रवाई में कभी आप पर किसी तरह का दबाव भी आया होगा कि ऐसी कार्रवाई को रोका जाए या ऐसी कार्रवाई को कम किया जाए, ऐसे कुछ आया आप तक अब तक के आपके इसमें?
देखिए, डायरेक्टली तो इस तरह से मैं नहीं कह सकता कि कोई ऐसा दबाव महसूस हो। दबाव तो देखिए जब भी किसी पे कोई कार्रवाई होती है तो हर व्यक्ति अपनी पूरी कोशिश करता है कि उससे बचने की या जितने भी उसके पास उपाय होते हैं उनका इस्तेमाल करने की। पर एज ए रेवेन्यू ऑफिसर हमारा काम है कि हम उसको इस तरह से हैंडल करें कि ना हम दबाव में आएँ और हम बिना दबाव में आए और वो उस कार्यवाही को पूरा कर सकें, क्योंकि हमारी पहली जिम्मेदारी सिर्फ और सिर्फ टैक्स की रिकवरी के लिए, ना कि किसी को हरासमेंट करने की, ना उसको दबाव में लाने की, ना तनाव में लाने की। तो मैं पहली कोशिश हम लोगों की यही रहती है, हमारे सारे अधिकारियों की यही कोशिश रहती है कि हम बेहतर से बेहतर कार्य कर सकें। उस दबाव को झेलने का एक अनुभव के साथ साथ आपको तरीका सीख जाते हैं आप, और जो कि दबाव कई तरह के होते हैं और उसमें कोई दबाव कभी हमें डायरेक्टली इस तरह से कोई महसूस नहीं हुआ, और हमने जब भी ऐसा कोई छोटा मोटा दबाव आया तो हमने उसे हैंडल कर लिया।
सर, उनतीस साल की नौकरी और इसमें भी ये कहें कि एक गंभीर पड़ाव से गुजरना पड़ा, क्योंकि दो कैंसर के ऑपरेशन आपके हुए, ऐसे में हौसलों को कमजोरी <laughs> तो नहीं मिली?
आ, नहीं, एक विशेष समय तक तो काफ़ी मैं टूट गया था और अपने आप में बहुत कमज़ोर भी महसूस करता था। आ, ये 2019 की घटना है जब पहली बार जनवरी में मेरा ये कैंसर डिटेक्ट हुआ और फरवरी में मेरा ऑपरेशन हुआ। तो उसके बाद मैंने एक दो महीने बाद फिर मुझे ऐसा लगा कि ज़िंदगी ख़त्म तो नहीं होगी और जब तक मुझे डॉक्टर्स ना कह दें तब तक मुझे लड़ना तो है ही। और फिर मैंने नए सिरे से अपने आप को उठाया, अपने शरीर को और दिमाग को दोनों को ताकतवर बनाया वापस। और फिर उस बीमारी से लड़ने के बाद जब अब तो मुझे भूल भी जाता है कि मेरे दो दो ऑपरेशन हो चुके हैं। आज की डेट में भी मैं फिर से अपनी ओर से कोशिश करता हूँ पूरी फिटनेस बनाए रखने की, क्योंकि यदि फिटनेस नहीं रहेगी तो मेरा दिमाग काम नहीं करेगा। तो मैं बहुत कोशिश करता हूँ कि मेरा शरीर भी स्वस्थ रहे, उसी हिसाब से मन स्वस्थ रहे और बाकी ईश्वर के हाथ में।
बहुत धन्यवाद सर, आपको एक बार फिर से बधाई। तो ये है शरद त्रिपाठी, CGST के अधीक्षक हैं और उनतीस साल की नौकरी में 1400 करोड़ से ज्यादा की टैक्स वसूली की है। मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ के पहले ऐसे अधिकारी हैं जिन्हें राष्ट्रपति पुरस्कार सम्मानित किया जाएगा। भोपाल से कैमरामैन राकेश श्रीवास्तव के साथ Aamir Khan, I N D twenty four Bhopal.